हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? My self कोमल चंद्राकर। हम लोग पढ़ रहे हैं फॉरेस्ट्री, ठीक है। आज का टॉपिक है Forest Tree Improvement। आज का टॉपिक है Forest Tree Improvement, ठीक है। इससे क्वेश्चन, जो ट्री इम्प्रूवमेंट है या इम्प्रूवमेंट जो टॉपिक है वो एग्रीकल्चर का पार्ट है, ठीक है। वो किसका पार्ट है? एग्रीकल्चर का। हम फॉरेस्ट में हम इम्प्रूवमेंट बहुत कम ही कर पाते हैं और करते भी हैं तो किससे करते हैं? सिल्वीकल्चरल ऑपरेशंस, जो हम लोग ऑलरेडी सिल्वीकल्चर सिस्टम में पढ़ चुके हैं, उससे करते हैं। कुछ क्वेश्चंस आते हैं इक्का दुक्का इम्प्रूवमेंट से, तो उसको हम लोग यहाँ पर डील करते हैं, ठीक है। ये मेजर पार्ट किसका है? तो आपके एग्रीकल्चर वाले पोर्शन का पार्ट है। तो हम यहाँ पर सिर्फ ऐसे स्पीशीज को पढ़ेंगे, ऐसे टेक्नोलॉजी को पढ़ेंगे जो हम फॉरेस्ट्री में अप्लाई करते हैं। हमको एग्रीकल्चर नहीं पढ़ना है अभी, है ना। मैं आपको एग्रीकल्चर नहीं पढ़ा रही हूँ, मैं आपको फॉरेस्ट्री पढ़ा रही हूँ। तो मैं ऐसे टॉपिक्स को डील करूँगी जो फॉरेस्ट्री से रिलेटेड है या फॉरेस्ट्री में हम उसको प्रैक्टिकली अपनाई, अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो आज का टॉपिक क्या है? Tree improvement. Tree improvement, ठीक है। तो ट्री इम्प्रूवमेंट, ट्री इम्प्रूवमेंट क्या होगा? मतलब हमको उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करना है, क्वांटिटी जो प्रोड्यूस कर रहा है उसको इम्प्रूव करना है। तो उसके लिए क्या-क्या ज़रूरी है, कैसे करेंगे? एक तो उसमें वेरिएशन आना चाहिए, जो क्वेश्चन आता है, ठीक है, वेरिएशन आना चाहिए। दूसरा उसमें मेटिंग की प्रोसेस से, मेटिंग की प्रोसेस से, और तीसरा होता है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन से, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन से हम कर सकते हैं, ठीक है। तो वेरिएशन कैसे होगा? वेरिएशन कब होगा? जब जेनेटिक्स वेरिएशन होगा, ठीक है। वेरिएशन कब होगा? जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, उसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा तब वेरिएशन आ सकता है। मेटिंग से, मेटिंग से कैसे होगा कि हमको जो डिजायर्ड कैरेक्टर है, जैसे फॉर एग्जांपल एक आम का वृक्ष है जिसके आ-, पेड़ में आम बहुत मीठे होते हैं, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा स्वीट मैंगोस होते हैं, लेकिन उसमें कीड़े बहुत जल्दी लग जाते हैं, इंसेक्ट्स के अटैक हो जाते हैं, ठीक है। और दूसरा आम का पेड़ है जिसमें इंसेक्ट्स के अटैक कम होते हैं, लेकिन वो एकदम मीठा नहीं है, थोड़ा सा खट्टे में है, लेस स्वीट है। तो हम इन दोनों को मेट कराएँगे तो हमको क्या प्रोजेनी मिलेगा, क्या मिलेगा? या तो हमको स्वीट मिलेंगे और जिसमें इंसेक्ट्स कम मिलते हैं वो मिलेंगे। दूसरा कंडीशन, स्वीट मिलेंगे और सेम इंसेक्ट्स ज़्यादा मिलते हैं वो वाला मिलेगा, ठीक है, इसमें इंसेक्ट्स कम मिल रहे हैं। दूसरा स्वीट मिलेगा, सॉरी सॉर मिलेगा, लेस, लेस स्वीट मिलेगा और इंसेक्ट्स का अटैक ज़्यादा हो। और चौथा क्या मिलेगा कि मीठा भी कम है और इंसेक्ट्स का अटैक भी ज़्यादा हो रहा है। तो हमको कौन से कैरेक्टर चाहिए, इसके हिसाब से हम मीटिंग करते हैं। ये सारा चीज़ पॉसिबल कहाँ है, तो एग्रीकल्चर में है, फॉरेस्ट में क्यों नहीं है? क्योंकि लाइफ स्पेन फॉरेस्ट ट्रीज का बहुत ज़्यादा होता है। मैं कोई एक्सपेरिमेंट फॉरेस्ट ट्री पे करने जा रही हूँ तो उसका रिजल्ट आने आने 10 से 15 साल हो जाएगा। 10 से 15 साल तक मैं कहाँ रहूँगी, मैं वहीं रहूँगी कि नहीं रहूँगी, मैं रहूँगी या नहीं रहूँगी ये भी मुझे नहीं पता, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशंस में ट्री पे ये वाला प्रैक्टिकल नहीं किया जाता। ये किसमें किया जाता है? एग्रीकल्चर में किया जाता है। किसमें किया जाता है? एग्रीकल्चर क्रॉप्स में, ठीक है। जब हम मीटिंग देखते हैं तो मीटिंग का एक क्वेश्चन आता है, मेटिंग डिजाइन। मेटिंग डिजाइन में मेटिंग क्या है, मतलब मेल और फीमेल जो ऑर्गन्स है अलग-अलग ट्री के, उसके साथ मीटिंग करना, जो मेल गैमेट से फीमेल गैमेट से मीटिंग करना, हमारे हिसाब से मीटिंग करा रहे हैं तो वो कैसे होगा, मेटिंग डिजाइन। मेटिंग डिजाइन दो टाइप के होता है, एक होता है इनकम्प्लीट मेटिंग डिजाइन, ये ना एग्रीकल्चर का फॉरेस्ट्री में से क्वेश्चंस नहीं पूछते हैं, फिर भी मैं आपको करवा रही हूँ, ठीक है, इनकम्प्लीट मेटिंग डिजाइन। और दूसरा होता है complete mating designs. Incomplete mating design और कंप्लीट मेटिंग डिजाइन्स। मेटिंग डिजाइन्स को ही एक वर्ड यूज होता है क्या, पेडिग्री। पेडिग्री वंशावली, ठीक है, वंशावली। इनकम्प्लीट में क्या होगा, हमको कोई एक का पेरेंट्स का, चाहे, अ, मेल का या फीमेल का, किसी एक के कैरेक्टर्स की जानकारी होगी और दूसरे की जानकारी नहीं होगी। अगर उसको लेकर के हम मीटिंग करा रहे हैं किसी एक कैरेक्टर पेरेंट्स को लेकर के, तो वो होगा इनकम्प्लीट। और कंप्लीट में क्या होगा, हमको मेल कैसा है वो भी पता है और फीमेल कैसी है ये भी पता है, दोनों के कैरेक्टर्स पता है। उसके बाद हम मेटिंग करके ऑफस्प्रिंग्स मतलब प्रोजेनी आने वाली पीढ़ी की स्टडी कर रहे हैं, तो होगा कंप्लीट मेटिंग डिजाइन। क्वेश्चन क्या आया हुआ है कि open pollinated mating, open pollinated mating, कौन से एग्जाम, कौन से पेडिग्री डिजाइन का एग्जाम्पल है? तो ओपन पॉलिनेटेड मेटिंग किसका एग्जाम्पल है? इसका, ठीक है, इनकम्प्लीट का है ओपन पॉलिनेटेड मेटिंग, और दूसरा है पॉलीक्रॉस, दूसरा एग्जाम्पल इसका polycross design, polycross design, ठीक है। ये दोनों इसके टाइप्स है। इनकम्प्लीट में दो तरीके के होते हैं, कौन सा, एक ओपन पॉलिनेटेड और दूसरा होता है पॉलीक्रॉस। ओपन पॉलिनेटेड मतलब पॉलिनेशन हम ओपन कर दिए हैं, एक जो डिजायर्ड फीमेल है उसको हम अलग-अलग मेल के साथ में पॉलिनेशन करा रहे हैं, एक ही मेल के अलग-अलग फ्लावर्स के साथ में पॉलिनेशन करा रहे हैं, तो वो ये हो गया। और अगर हम मल्टीपल फीमेल्स को मल्टीपल मेल्स के साथ पॉलिनेशन करा रहे हैं तो वो हो गया, ठीक है। ये भी हम फॉरेस्ट्री में अप्लाई नहीं करते, मैं बार-बार कह रही हूँ ये हम फॉरेस्ट्री में अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि बहुत लॉन्ग प्रोसेस होती है, बहुत ही लॉन्ग प्रोसेस होता है, ठीक है। और कंप्लीट मेटिंग डिजाइन ये किसका एग्जाम्पल था? इनकम्प्लीट का था। कौन कौन सा? तो ओपन और पॉली। कंप्लीट का क्या क्या है? तो कंप्लीट का है नेस्टेड डिजाइन। नेस्टेड डिजाइन क्या होता है ये सब मत समझिए क्योंकि आपको ये ज़रूरी नहीं है, सिर्फ आपको याद रखना क्या है कि कंप्लीट के क्या क्या आते हैं। नेस्टेड डिजाइन, दूसरा है आपका factorial design. Factorial design Hindi में भी इसको यही कहते हैं, नेस्टेड डिजाइन, हिंदी में लिखा रहेगा नेस्टेड डिजाइन और फैक्टोरियल डिजाइन। ये किसका एग्जाम्पल है? तो कंप्लीट पेडिग्री डिजाइन का एग्जाम्पल्स है, ठीक है। Then इसके बाद हमको इम्प्रूवमेंट करना है, हमको इम्प्रूवमेंट करना है तो इम्प्रूवमेंट के लिए हम कुछ टर्म्स पहले भी पढ़े थे। क्या, किससे इम्प्रूवमेंट करते हैं? एक तो थिनिंग से करते हैं, ठीक है, दूसरा प्रूनिंग से करते हैं और तीसरा फर्टिलाइजेशन से करते हैं, ठीक है। थिनिंग से क्या करेंगे हम, किसी स्टैंड में, किसी फॉरेस्ट एरिया में अगर कोई डिसीज ट्री है, डिफेक्टेड ट्री है, जो अनडिजायरेबल ट्री है, उसको हम यहाँ से हटा देंगे, इससे हमारा फिर जो फॉरेस्ट है वो इम्प्रूव हो जाएगा। दूसरा प्रूनिंग करेंगे, जो अनवांटेड ब्रांचेस है या जो ब्रांच हमको ज़रूरी नहीं है उसको हम कटिंग शटिंग करेंगे, तो वो हो गया प्रूनिंग, जिससे हमको क्लियर बोल मिलेगा, जिससे टिम्बर की वैल्यू बढ़ जाएगी। और फर्टिलाइजेशन मतलब अगर हमको उससे सीड प्रोड्यूस करना है, क्या प्रोड्यूस करना है? सीड। तो सीड कब प्रोड्यूस होता है? After fertilisation. तो फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन को अगर हम कंट्रोल कर रहे हैं, मतलब हम उसको कंट्रोल्ड कंडीशन में पॉलिनेशन करवा रहे हैं, तो वो होगा फर्टिलाइजेशन।
ठीक है, then thinning pruning मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। देखो ट्री इंप्रूवमेंट जब पढ़ेंगे तो ट्री इंप्रूवमेंट में एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आता है, वो है सीड प्रोडक्शन एरिया। क्या आता है? S P A. इससे क्वेश्चंस नहीं आते हैं, जिससे क्वेश्चंस आएंगे मैं उसको स्टार मार्क बताऊंगी, ठीक है। नहीं तो आप कहेंगे कि टॉपिक कंप्लीट नहीं हुआ, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। क्या है ये? सीड प्रोडक्शन एरिया। ये जो सीड प्रोडक्शन एरिया है, नाम से ही लग रहा है, ये फॉरेस्ट स्टैंड का, फॉरेस्ट स्टैंड का जो ऑलरेडी फॉरेस्ट फॉर्म में है, मतलब कि मैच्योर या, अ, यंग स्टेज में है, ठीक है। मतलब अब इसमें ऐसे ट्री जिसमें अब सीड प्रोडक्शन स्टार्ट है और आगे भी स्टार्ट रहेगा कुछ समय तक और, ठीक है। मैच्योर और यंग जो ट्रीज हैं, कल मैं बताई थी आपको, ठीक है, रिप्रोडक्टिव फेज और प्री रिप्रोडक्टिव फेज, ऐसे फेज वाले ट्री वहां पर है, ठीक है। ऐसे ट्रीज जिनका यूज, भले वो उनका टिम्बर बहुत अच्छी क्वालिटी का है, बहुत अच्छा है, उसका रोटेशन पीरियड हो चुका है, फिर भी हम उसको रखे हैं, क्यों? क्योंकि उनका मेन उद्देश्य है मैक्सिमम सीड प्रोड्यूस करना, वो भी हाई क्वालिटी का, जो हमको चाहिए, गुड क्वालिटी एंड क्वांटिटी के सीड्स चाहिए हमको, गुड क्वालिटी एंड क्वांटिटी के सीड्स चाहिए। उसके लिए हम किसी एरिया को रिजर्व कर दिए जो ऑलरेडी उगा हुआ है, जो ऑलरेडी फॉरेस्ट का पार्ट है, उस एरिया को रिजर्व कर दिए हैं। सपोज ये फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट में यहाँ पे बहुत अच्छे क्वांटिटी के, क्वालिटी के ट्रीज है, जिसके सीड्स जो है हम फर्दर रीजनरेशन के लिए यूज कर सकते हैं, तो उस एरिया को कहेंगे हम सीड प्रोडक्शन एरिया। यहाँ से टिम्बर नहीं निकाला जाएगा, क्या निकाला जाएगा? सिर्फ इसको क्यों मेंटेन किया जा रहा है? सिर्फ और सिर्फ सीड, मैक्सिमम क्वालिटी और क्वांटिटी के सीड्स हमको मिले। ये हो गया seed production area. Seed production area जो होता है, इसमें जो रीजनरेशन होगा वो किसके थ्रू हो रहा है? सीड के थ्रू होगा, ठीक है। दूसरा होता है इसी से parallel seed orchards. Seed orchards, seed orchards मतलब ऐसा फॉरेस्ट स्टैंड, ऐसा फॉरेस्ट स्टैंड जिसे सिर्फ और सिर्फ सीड प्रोडक्शन, सीड प्रोडक्शन के ऑब्जेक्टिव को लेके बनाया गया है, हमने डेवलप किया है, हमने उसको रीजनरेट किया है, मतलब पहले से रीजनरेटेड नहीं है, हमने उसको रीजनरेट किया है।
ठीक है, किस लिए? सिर्फ सीड प्रोडक्शन के लिए। देखो एसपीए और सीड ऑर्चर्ड्स में कंफ्यूज होंगे कि सीड प्रोडक्शन एरिया भी तो सीड के लिए है और सीड ऑर्चर्ड्स भी सीड के लिए है, बट सीड प्रोडक्शन एरिया को हमने नहीं बनाया, हमने बस उसको डिफाइन कर दिया कि नहीं ये ट्री बहुत अच्छा है, उसके लुक के हिसाब से, उसके बोल के हिसाब से, उसके स्ट्रेंथ के हिसाब से, उसके क्राउन के हिसाब से, उसकी डिसीज ससेप्टिबिलिटी के हिसाब से हमने डिसाइड कर लिया है कि ये ट्री बहुत अच्छा है, इसके बीज को हम आगे के जनरेशन में लगाएँगे। बट ये हमने कब किया? ये हम देखें कि इससे जो सीड मिला है, इससे जो हाई क्वालिटी सीड मिला है, उसको रीजनरेट करके हमने क्या बनाया है? Seed orchards. क्लियर? ये हमारा मेन ओरिजिन प्लेस है। इससे जो सीड मिला उसको हमने सीड ऑर्चर्ड्स में लगाया और इसका मेन उद्देश्य क्या है? हमको फॉरेस्ट स्टैंड के लिए सीड, मैक्सिमम सीड्स मिले, अच्छे क्वालिटी के सीड्स मिले। देखो सीड प्रोडक्शन एरिया और सीड ऑर्चर्ड्स में कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और बोलते हैं कि सेम ही है। हाँ सेम है। क्या सेम है? दोनों का उद्देश्य सेम है। उद्देश्य सेम है। इसका उद्देश्य भी क्या है? हाई क्वालिटी और क्वांटिटी में सीड प्रोड्यूस करना। इसका भी वही उद्देश्य है, लेकिन इसका ओरिजिन नेचुरली हुआ है, हमने उसको नहीं लगाया, लेकिन सीड ऑर्चर्ड्स को हमने बनाया है, हमने डेवलप किया है अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। ठीक है, यही उसका बेसिक डिफरेंस है सीड ऑर्चर्ड्स और सीड प्रोडक्शन एरिया का। अब ये जो सीड ऑर्चर्ड्स होते हैं ये दो टाइप के होते हैं, इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चंस आ सकते हैं। सीड को अगर इंप्रूवमेंट से क्वेश्चन आएगा तो एक तो टिश्यू कल्चर से आएगा, वो भी मैं आपको बताऊँगी, दूसरा आएगा आपके सीड ऑर्चर्ड्स से। ठीक है, तो ये सीड ऑर्चर्ड्स हैं ये दो टाइप के होते हैं। कौन कौन से? एक होता है आपका क्लोनल सीड ऑर्चर्ड्स, एक होता है क्लोनल सीड ऑर्चर्ड्स और एक होता है आपका सीड सीड ऑर्चर्ड्स। ठीक है, सीड ऑर्चर्ड्स जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। एक होता है क्लोनल सीड ऑर्चर्ड्स, ठीक है, और एक होता है सीडलिंग सीड ऑर्चर्ड्स। ठीक है, दोनों को कंपेयर करते हुए पढ़ते हैं, अलग-अलग पढ़ेंगे कंफ्यूजन होगा, उसको यहीं खत्म कर देंगे। ठीक, कंफ्यूजन को रखना ही नहीं हमको, कंपेयर करके पढ़ते हैं। देखो क्लोनल से नाम ही आ रहा है, क्लोन है, क्लोन है मतलब क्या है? कार्बन कॉपी है, जीरोक्स है। ठीक है, क्लोनल क्या होगा? अपने पेरेंट का कार्बन कॉपी होगा। क्या होगा? अपने पेरेंट का कॉपी होगा।
बट सीडलिंग जो है वो सीड से बना है, सीड से बना है, सीड से बना है मतलब ये किससे कारण हुआ है? रिप्रोडक्शन, फर्टिलाइजेशन के कारण बना है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किससे बना है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से डेवलप हुआ है सीड, उससे सीडलिंग बना है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से बना है मतलब इसमें फर्टिलाइजेशन हुआ है अलग-अलग गैमेट्स का। तो ये जरूरी नहीं है कि ये जिस पेरेंट का सीड है, जिस पेरेंट का सीड है 100% उसका कैरेक्टर शो करे, 100% कैरेक्टर शो करे ये जरूरी नहीं है। बट क्लोनल में क्या होगा, 100% जो कैरेक्टर्स उसके पेरेंट्स के थे वही उसके क्लोन में भी मिलेंगे। क्लियर? क्लोनल मतलब वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। क्या है ये? ये क्या था? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। इसमें गैमेट्स बन रहे हैं, गैमेट्स का फ्यूजन हो रहा है, माइटोसिस हो रहा है, फिर मियोसिस हो रहा है, फिर माइटोसिस हो रहा है, और उसमें फ्यूजन होकर के जो बन रहा है वो है सीड। किसका रिजल्ट है वो? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का। बट क्लोन किसका है? तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन का, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। ठीक है। क्लोनल सीड ऑर्चर्ड्स जो होंगे, जिस सीड ऑर्चर्ड से इसको कलेक्ट किया गया है, बनाया गया है क्लोनल सीड ऑर्चर्ड्स को, उसके 100% कॉपी होंगे। बट इसमें कॉपी नहीं होगा। हो सकता है पहला जनरेशन ही कॉपी हो, उसके बाद का जनरेशन अलग ही कैरेक्टर्स के हो रहे हैं। होगा वही प्लांट जो हमने लगाए हैं, आम लगाए हैं तो आम ही होगा, जाम लगाए जाम होगा, शागौन लगाए शागौन होगा, लेकिन उसकी क्वालिटी वेरी करेगी किसमें? सीडलिंग सीड ऑर्चर्ड्स में। बट क्लोनल सीड ऑर्चर्ड्स जो रहेंगे उसमें क्वालिटी क्वांटिटी सब सेम रहेगा। इसमें हमको कम समय में, ठीक है, जो सीड प्रोडक्शन का सीडलिंग, सीडिंग और फ्रूटिंग जो होगा वो कम समय में हमको मिलेगा। ठीक है, it takes, मेन उद्देश्य हमारा क्या है? सीड प्रोडक्शन करना। It takes less time for seed production, seeds production. But comparison में सीडलिंग में क्या होगा, इसमें लॉन्गर टाइम लगेगा, ज़्यादा टाइम लगेगा, लॉन्गर टाइम। ठीक है, क्लोनल में क्या होगा, क्लोन हम लिए हैं, जिस पार्ट्स को हम लिए हैं तो ऑलरेडी उसका कुछ लाइफ होगा ना, उसके बाद वो अपना स्टेज बढ़ा रहा है, तो इस पे सीड्स हमको जल्दी मिलेंगे कंपैरिजन से इसके। सीडलिंग सीड अगर हम सीड, सीड्स से ऑर्चर्ड बना रहे हैं तो उसमें प्रोडक्शन आने में बहुत लंबा समय लगेगा, लेकिन हम क्लोन से अगर सीड ऑर्चर्ड्स बना रहे हैं तो उसमें हमको सीड प्रोडक्शन जल्दी मिलेगा। क्वेश्चन यही उठता है, ये और ये, क्या क्लोनल सीड ऑर्चर्ड्स किसके कारण होता है? वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के कारण होता है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कारण होता है कि ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कारण होता है? तो किसके कारण होता है? वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के कारण होता है। और सीडलिंग सीड ऑर्चर्ड्स किसके कारण होता है? तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कारण डेवलप होता है। ठीक है, इसमें जो टेस्टिंग की हो, की जाती है, जो टेस्टिंग होता है वो इंडिविजुअल का होता है। वो किसका होता है? इंडिविजुअल का होता है। बट सीडलिंग में जो टेस्टिंग होता है वो फैमिली लेवल का होता है, फैमिली लेवल का होता है। ठीक है, मतलब जो प्लांट हमको बहुत अच्छा दिख रहा है, ठीक है, उसकी सारी क्वालिटी हमको पसंद आ रही है, हम सिर्फ उसको ले लिए, उसका क्लोन बना लिए। लेकिन सीडलिंग सीड ऑर्चर्ड्स बना तो हम उसकी पूरी फैमिली को देखेंगे कि अगर इसके चार सिबलिंग्स हैं तो वो सिबलिंग्स चारों चारों हेल्दी हैं या कि सिर्फ ये अकेला हेल्दी है, मतलब वो जेनेटिकली स्ट्रांग नहीं है। ठीक है, इसमें हम फैमिली को देखते हैं सीडलिंग में, लेकिन क्लोनल में हम सिर्फ इंडिविजुअल को देखते हैं कि जो कैरेक्टर हमको चाहिए वो कैरेक्टर उस इंडिविजुअल में है तो हम उसका क्लोन बनाएंगे। ठीक है, then seedling में, सीडलिंग में हार्वेस्टिंग जो होता है वो डिफिकल्ट होता है। हार्वेस्टिंग ऑफ सीड, हमको सीड चाहिए, क्या होता है? डिफिकल्ट होता है। क्यों डिफिकल्ट होता है? क्योंकि इस पे जो प्रोडक्शन होगा वो बहुत लंबे समय के बाद होगा, जब तक कि ट्री जो होगा अपने मैक्सिमम ग्रोथ को ले लेगा, हाइट बहुत हो जाएगा, उसका काउंट बहुत ज़्यादा डेंस हो जाएगा तब। लेकिन इसमें क्या होगा, इसमें हार्वेस्टिंग कंपैरेटिवली इजी होती है। किसके harvesting? Harvesting of seed, seed को निकालना कंपैरेटिवली इजी होता है। क्यों इजी होता है? क्योंकि इसमें जो प्रोडक्शन है वो हमको जल्दी ही मिल जाता है, जब पेड़ छोटा है तभी उसमें प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाता है, तो हार्वेस्टिंग इजी हो जाता है। ठीक है, क्वेश्चन सिर्फ इससे उठते हैं, ये दो पोर्शन से, बाकी थ्योरी पोर्शन है आपका। ठीक है, और ये इंडिविजुअल लेवल और फैमिली लेवल, इसी से क्वेश्चन उठेगा, इसके अलावा नहीं आएगा, बाकी सारे थ्योरी प्रोसेस है आपका। ठीक है, then जब हम इम्प्रूवमेंट करते हैं, अब हमको सीड ऑर्चर्ड्स बनाना है तो हम ऐसे ही किसी को भी सीड ऑर्चर्ड्स थोड़ी बनाएंगे, हम टेस्ट करेंगे ना। जैसे नॉर्मली, नॉर्मल जो ट्रेंड है, नॉर्मल जो ट्रेंड है, जैसे हमको अपने घर की फैमिली बढ़ानी है तो हम क्या करते हैं, हमको शादी करना होता है, मैरिजेस करना होता है, तो मम्मी पापा क्या करते हैं, जैसे मान लो सपोज कोई यंग बॉय है तो उसके लिए अब शादी के लिए देखने तो क्या लड़कियाँ देखते हैं ना, होता है प्रोसेस, लड़की देखने जा रहे हैं, उनके घर की लड़की देखेंगे नहीं, उनके यहाँ की नहीं जमी, ऐसा होता है। तो हम क्या देखते हैं, उसके पूरे गुण देखते हैं, पूरे गुण देखते हैं। पहले तो एक एजेंट होता है जो जो मतलब बहुत सारी लड़कियों के फोटोज, उनके परिवार की जानकारी लेके आता है, ठीक है, मतलब वो क्या है, कैंडिडेट्स है, ठीक है। ऐसे ट्रीज जिनको हम सिलेक्ट करने के लिए रखे हैं, अभी सिलेक्ट नहीं किए हैं, अभी हम उनको सिर्फ सिलेक्ट करने के लिए रखें कि हाँ इसको भी देखेंगे, इसकी भी स्टडी करेंगे, इसको हम क्लोन बना सकते हैं या इसको सीडलिंग ऑर्चर्ड्स में रख सकते हैं या नहीं, सिर्फ सिलेक्ट करने के लिए रखे हैं। ऐसे ट्रीज को कहते हैं कैंडिडेट ट्री। क्या कहते हैं? कैंडिडेट ट्री, मतलब वो सिलेक्ट नहीं हुआ है, सिर्फ उसके फिनोलॉजिकल, फिनोलॉजिकल कैरेक्टर्स के कारण उसको क्या किया गया है, सिलेक्ट किया गया है, लेकिन फिनोलॉजी भी उसका 100% टेस्ट नहीं हुआ है। हमने सिर्फ सुना है, हमने सिर्फ देखा है, हमने उसके भी, अ, उसका टेस्टिंग नहीं किया है। तो ऐसे ट्री को क्या कहेंगे हम, कैंडिडेट ट्री। ऐसे ट्री को क्या कहेंगे, कैंडिडेट ट्री। मतलब इसको हम अभी सिलेक्ट करेंगे या नहीं करेंगे। जैसे अभी आप सभी एसीएफ के एग्जाम के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं, आप सभी क्या हैं, कैंडिडेट्स हैं, आप में से कुछ ही सिलेक्ट होंगे, कुछ ही सिलेक्ट होंगे, ठीक है। तो वो जो कुछ लोग हैं वो नहीं, अभी हम पूरी की बात करें, अभी हम सभी की बात करें, तो वो सभी क्या है, अभी कैंडिडेट्स हैं। अब कैंडिडेट्स से उनके फिजियोलॉजिकल कैरेक्टर की स्टडी होगी, फिनोलॉजिकल स्टडी होगी, होने के बाद में हम उसमें से सिलेक्ट करेंगे। तो जो सिलेक्ट करेंगे उसको कहेंगे प्लस ट्री। मैं आपको पहले भी बताई हूँ, प्लस ट्री। प्लस ट्री ऐसा ट्री होता है, या इसी को सिलेक्टेड ट्री भी कहते हैं, सिलेक्टेड ट्री, या इसी को सुपीरियर ट्री भी कहते हैं, सुपीरियर ट्री। मतलब ऐसे ट्री जिनका फिनोटाइप हमने स्टडी कर लिया है, बट जिसका जीनोटाइप हमने स्टडी नहीं किया है, जीनोटाइप इसका स्टडी नहीं किए हैं, तो ऐसे ट्री को क्या कहेंगे, प्लस ट्री। मतलब इसके सिर्फ फिजिकल अपीयरेंस में हमने उसको सिलेक्ट किया है, फिजिकल अपीयरेंस मतलब उसके रंग रूप, उसके ऊंचाई, कद वगैरह को देख करके हमने उसको सिलेक्ट किया है, उसके गुण की अभी टेस्टिंग नहीं हुई है, तो ऐसे ट्री को बोलेंगे हम प्लस ट्री या सिलेक्टेड ट्री या सुपीरियर ट्री। मतलब अभी आप कैंडिडेट थे, आपका रिटन एग्जाम क्लियर हो गया, तो आप है अभी सिलेक्टेड ट्री।
सिलेक्टेड ट्री मतलब अभी आप सिलेक्ट हो गए हैं, सिलेक्ट हो गए हैं, लेकिन अभी आपका इंटरव्यू बचा है। इंटरव्यू में जो एक्चुअली में डिजर्विंग है, एक्चुअली में जो उसको फॉरेस्ट्री को बहुत मतलब पूरा एग्ज़ाम को बहुत अच्छे से पढ़ा है, पूरा नॉलेज है, जो जिसके पास भरपूर नॉलेज है, एक्टिविटी है, एक्टिव है, उनका सिलेक्शन होगा। ठीक है, अभी तो अभी आप इस स्टेज में हैं, आप स्टेज किसके लिए तैयारी कर रहे हैं? इसके लिए, प्लस ट्री के लिए। अब प्लस ट्री से सिलेक्ट हो गए तो अब बनेगा क्या? Elite tree. Elite tree, elite tree मतलब क्या होगा? जिसका फिनोटाइप का भी स्टडी हो गया है और जीनोटाइप भी इसका सही है, मतलब उसके जीन्स भी सही हैं। ऐसे ट्री को कहेंगे एलाइट ट्री, मतलब इसका सिलेक्शन रिटर्न में भी हो गया है प्लस इंटरव्यू में भी हो गया है। तो ऐसे ट्री जो होंगे वो एसीएफ के लिए सिलेक्ट होंगे, एसीएफ हो गया या रेंजर के लिए सिलेक्ट होंगे। ठीक है, तो ये जो सिलेक्टेड कैंडिडेट है जो अब पोस्टिंग लेंगे उसको क्या कहेंगे हम? एलाइट ट्री। उसको क्या कहेंगे? एलाइट ट्री। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे समझाई हूँ मैं, कोई भी इसको माइंड मत करना, क्योंकि होता है मैं बोल कुछ रही हूँ और कुछ और समझ लेते हैं और माइंड कर जाते हैं। ठीक है, तो कैंडिडेट ट्रीज मतलब क्या है? भीड़ में से हमने उनको चुना है। ठीक है, आर्ट्स वाले हैं, कॉमर्स वाले हैं, साइंस वाले बहुत सारे हैं, उसमें से सिर्फ साइंस बैकग्राउंड वाले ही एग्जाम दे पा रहे हैं, तो साइंस वाले क्या है इसमें? कैंडिडेट्स है। अब ये कैंडिडेट्स अपीयर होंगे, पाँच दिसंबर को एग्जाम देंगे, एग्जाम देंगे तो कुछ लोग सिलेक्ट होंगे, तो सिलेक्ट होंगे उनको कहेंगे प्लस ट्री, मतलब अभी हमने उनको जांचा नहीं है, बस वो सिलेक्ट हो गए हैं उनके रिटर्न एग्जाम के अकॉर्डिंग। ठीक है, उसके बाद वेरिफिकेशन होता है, इंटरव्यू होता है, मतलब अब उनकी पूरी छानबीन होगी। वेरिफिकेशन में क्या होगा कि हाँ वाकई इनके पास डिग्री है कि नहीं, सर्टिफिकेट्स है कि नहीं, सारा चीज़ सही है कि नहीं है। तो वो जब सारा चीज़ की छानबीन होती है उसके बाद अगर हम किसी को स्ट्रॉन्ग कहते हैं तो वो है आपका एलाइट ट्री। ठीक है, एलाइट ट्री से क्वेश्चन आता है और प्लस ट्री से क्वेश्चन आता है कि प्लस ट्री क्या है, तो सिर्फ फिजियोलॉजिकली या phenotypically sound tree, phenotypically sound tree को हम प्लस ट्री या सुपीरियर ट्री या क्या कहते हैं हम उसको, सिलेक्टेड ट्री कहते हैं। लेकिन अगर फिनोटाइप और जीनोटाइप, फिनोटाइप मतलब होता है फिजिकल, बाहरी लुक, बाहर लुक फिजिकल, और ये होता है जेनेटिक्स, उसका जीन्स भी अच्छा है। ठीक है, दोनों ही कंडीशन में ये साउंड है, स्ट्रॉन्ग है या डोमिनेंट है। ठीक है, तो ऐसे ट्री को हम क्या कहते हैं, अलाइड ट्री कहते हैं। ठीक है, ये है आपका ट्री इंप्रूवमेंट।
ट्री इंप्रूवमेंट में जिससे क्वेश्चंस बनता है। अब एक लास्ट टॉपिक है ट्री इंप्रूवमेंट में ही, वो है बायोटेक्नोलॉजी। वो क्या है आपका? बायोटेक्नोलॉजी। बायोटेक्नोलॉजी से फॉरेस्ट्री में सिर्फ दो ही क्वेश्चन बनते हैं। क्या? बायोटेक्नोलॉजी से, है ना, बायोटेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी के जिस प्रोसेस से हम न्यू प्लांट या न्यू ऑर्गन डेवलप करते हैं उसको कहते हैं टिश्यू कल्चर। टिश्यू कल्चर। और ये टिश्यू कल्चर किसके अंदर आता है? तो माइक्रो प्रोपोगेशन, माइक्रो प्रोपोगेशन दो होते हैं, एक होता है मैक्रो, ठीक है, और एक होता है माइक्रो। मैक्रो मतलब बड़ा, माइक्रो मतलब छोटा, ठीक है। ये दोनों किसके पार्ट है? तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के पार्ट है ये दोनों, ठीक है। मैक्रो में हम बड़ा हिस्सा को ले रहे हैं, जैसे बडिंग, बडिंग आएगा, लेयरिंग आएगा, ठीक है, ग्राफ्टिंग आएगा। ये किसमें आएगा? मैक्रो में आएगा। बट माइक्रो में क्या आएगा? टिश्यू कल्चर, टिश्यू कल्चर क्या आएगा? एम्ब्रियो कल्चर, और क्या आएगा? एंथर कल्चर, ठीक है। ये सब किसमें आएँगे? माइक्रो, क्योंकि हम इसको कहाँ कर रहे हैं? बहुत माइन्यूट से सेल्स को लेके कर रहे हैं, और ये कहाँ पर होता है? इन लैब होता है, इन लैब होता है, इसलिए इसको इन विट्रो प्रोपोगेशन भी कहते हैं, इन विट्रो प्रोपोगेशन भी कहते हैं। इससे क्वेश्चन यही बनता है, क्या बायोटेक्नोलॉजी में जो टिश्यू कल्चर है वो किस टाइप का रिप्रोडक्शन है? वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन है, तो वेजिटेटिव में कौन सा है? मैक्रो में आएगा कि माइक्रो में आएगा? किसमें आएगा ये? माइक्रो में आएगा। किसमें आएगा? माइक्रो में। अब टिश्यू कल्चर क्या है? हमको ये सब चीज नहीं पढ़ना, इससे फॉरेस्ट्री में क्वेश्चंस नहीं आते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर इसको पूछना ही है तो वो एग्रीकल्चर में पूछेगा। फॉरेस्ट्री का, फॉरेस्ट्री का जो मेन जो आत्मा है, ठीक है, जो मेन उसकी जान है, वो सिल्वीकल्चर, एग्रोफॉरेस्ट्री, मेंसुरेशन, इकोलॉजी, ये सब है, उससे वो क्वेश्चन मेन उठाएँगे, ठीक है, इससे नहीं पूछेंगे। इससे अगर पूछना भी टिश्यू कल्चर से तो किस पार्ट में पूछेंगे? एग्रीकल्चर वाले पार्ट में पूछेंगे, ठीक है। तो tissue culture, tissue culture, tissue culture ऐसा होता है कि जो ग्रुप ऑफ सेल्स हैं उसको हम लैब में डेवलप, देखो हर प्लांट सेल या हर सेल की एक अंदर कैपेसिटी होती है कि उनके पास एक रिजर्व डीएनए होता है, एक जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन होता है कि वो अपने समान हूबहू पूरे ऑर्गेनिज्म को डेवलप कर सके, क्या? एक सेल या टिश्यू के पास न्यूक्लियस में कुछ डीएनए ऐसे होते हैं जो अपने समान जिस प्लांट से, जिस प्लांट से इसको लिया गया है, जिस ट्री से इसको लिया गया है, उस ट्री के समान हूबहू सेम ट्री को बनाने की जो कैपेसिटी होती है, वही उसी के कारण से टिश्यू कल्चर बनता है। ठीक है, मतलब क्या है कि मेरे बॉडी में फॉर एग्जांपल मैं एक ट्री हूँ, ठीक है, मेरे बॉडी में ये मेरे ब्रांचेस है, मेरे जो हैंड है वो ब्रांचेस है, ब्रांचेस में से कुछ सेल लीव्स के निकाल लिए, लीव्स के निकाल लिए, तो उस सेल के अंदर ये पूरी कैपेसिटी होती है कि वो पूरा का पूरा पेड़ पूरे के पूरे मुझे डेवलप कर सके। उस प्रॉपर्टी को कहते हैं totipotency. Totipotency, totipotency important है टिश्यू कल्चर के लिए। ठीक है, क्वेश्चन आएगा which of the following is the main quality या quantity of cell for tissue culture. Option आ जाएगा mature cell, genetically strong cell, totipotent cell और, अ, रिप्रोडक्टिव सेल। तो क्या आएगा? टोटीपोटेंट सेल, जिसमें टोटीपोटेंसी की कैपेसिटी है। टोटीपोटेंसी का मतलब क्या होता है कि वो अपने समान हूबहू सेम ऑर्गेनिज्म बनाने की क्षमता को कहते हैं टोटीपोटेंसी। टोटीपोटेंसी सभी सेल्स में होती है, एनिमल सेल्स में भी होती है, प्लांट सेल्स में भी होती है, बट इसकी कैपेसिटी जो होती है एनिमल सेल्स में कम होती है और प्लांट सेल्स में ज़्यादा होती है। इसलिए टिश्यू कल्चर में ज़्यादा हम प्लांट कल्चर करते हैं, एनिमल कल्चर बहुत ही सीमित होता है। ठीक है, बहुत ही सीमित होता है। ठीक है, अब ये टोटीपोटेंसी का एक क्वेश्चन आता है। दूसरा क्वेश्चन आता है ये टोटीपोटेंसी किसने दिया? इंपॉर्टेंट, किसने दिया? हैबरलैंड ने दिया। हैबरलैंड ने टोटीपोटेंसी वर्ड को डिस्कवर किया। सबसे पहले उसने बताया टोटीपोटेंसी के बारे में और ये होता क्या है। यही दो क्वेश्चन उठते हैं बायोटेक्नोलॉजी से फॉरेस्ट्री में। ठीक है, बाकी बॉटनी में, बायोलॉजी में, एग्रीकल्चर में इससे क्वेश्चंस आने की संभावना है, बट फॉरेस्ट्री में इससे क्वेश्चंस नहीं आता है। पिछले 10 साल का रिकॉर्ड आप देख लेंगे, इससे क्वेश्चंस नहीं, इससे ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं। ठीक है, तो ये आपका ट्री इंप्रूवमेंट वाला पार्ट खत्म हुआ। अब आपका सिर्फ बचा है इंजीनियरिंग, रिमोट सेंसिंग और इंजीनियरिंग, जिससे क्वेश्चंस जो आएँगे वो किससे आएँगे? तो एजेंसीज या इंस्टीट्यूट से आएँगे। हमेशा देखना रिपोर्ट में तो इंस्टीट्यूट से आता है, रिमोट सेंसिंग इंस्टीट्यूट कहाँ कहाँ पर है, नेशनल एजेंसी कहाँ पर है, ये सब क्वेश्चंस आते हैं। और साथ में इंजीनियरिंग से भी यही क्वेश्चन आएगा कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, क्या है, इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करेंगे। आपका सिलेबस आज 98% हो चुका है, सिर्फ 2% बचा है जिससे भी क्वेश्चंस आने की संभावना नहीं है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टॉपिक बचा हुआ वो है वाइल्ड लाइफ।
ठीक है, वाइल्ड लाइफ, इसको हम अच्छे से पढ़ेंगे क्योंकि वाइल्ड लाइफ से क्वेश्चंस बनते हैं। एंडेंजर्ड स्पीशीज़ किसको कहते हैं, क्रिटिकल एंडेंजर्ड स्पीशीज़ किसको कहते हैं, रेयर स्पीशीज़ किसको कहते हैं, वो पूरा हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे और साथ में ये इंस्टीट्यूट भी पढ़ेंगे। एक ही वीडियो में दोनों कंप्लीट करेंगे और उसके बाद हमारा सिलेबस ख़त्म। उसके बाद हमको एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। 22 क्वेश्चंस अगर आ रहे हैं तो 20 क्वेश्चंस आप बना लोगे। दो क्वेश्चन का मैं रिस्क नहीं, नहीं ले सकती क्योंकि कुछ भी हो सकता है, मैं तो पेपर नहीं सेट कर रही हूँ, है ना। तो दो क्वेश्चंस का मैं ले सकती हूँ कि हाँ कुछ भी हो सकता है, लेकिन ट्वेंटी क्वेश्चंस आपको इसी में से ही आएंगे जो मैं पढ़ाई हूँ उसी में से आएंगे, आपको उससे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। पढ़ना है, आपके पास समय है तो आप पढ़ सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है पढ़ाई के लिए, ठीक है। इसके बाद का जो वीडियो होगा उस पर आपको जो लास्ट लेक्चर है वो पढ़ाएंगे। अच्छा, एक और टॉपिक बचा है, बोलोगे आप लोग फॉरेस्ट इकोनॉमिक्स। फॉरेस्ट इकोनॉमिक्स और फॉरेस्ट यूटिलाइजेशन में सेम चीज होता है, बस हम उसको फैमिली के साथ क्लासीफाई करके पढ़ते हैं कि इस फैमिली के कौन कौन से स्पीशीज़ इंपॉर्टेंट है। तो जब मैं आपको स्पीशीज़ बताई हूँ तब उसके फैमिलीज भी मैं बता दी हूँ कि ये फैमिली इस, ये स्पीशीज़ इस फैमिली का आता है। जैसे मोरस अल्बा मोरेसी फैमिली का आता है, टर्मिनलिया अर्जुना कम्प्लीटेसी का आता है, ये मैं बता चुकी हूँ, तो उसको दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। यूटिलाइजेशन और आपका इकोनॉमिक फॉरेस्ट्री दोनों ही एक है, बस इकोनॉमिक फॉरेस्ट्री में हम फैमिली के साथ में उसके स्पीशीज़ देखते हैं और हमने क्या किया स्पीशीज़ के साथ उसकी फैमिली पढ़ लिया है, ठीक है। तो ये दोनों टॉपिक आपको यूटिलाइजेशन इकोनॉमिक फॉरेस्ट्री एक साथ ख़त्म हो चुका है, उससे ज़्यादा आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बहुत से स्पीशीज़ बताई हूँ, कॉटन का मालवेसी फैमिली का पूरा बता दी हूँ, स्टेकुलियसी का बताई हूँ, एनाकार्डियसी का बताई हूँ, ठीक है। तो उससे ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ओके। तो पढ़ते रहिए। एक लास्ट वीडियो होगा आपके नोट्स के लिए, आपके लेक्चर के लिए, उसके बाद दो और वीडियो मैं दूंगी जिसमें हम एमसीक्यू सॉल्व करेंगे, ठीक है। जैसे वीडियो नंबर टेन था, आपका लेक्चर नंबर टेन था, जिसमें हमने कुछ क्वेश्चन सॉल्व किए थे, वैसे ही अभी पूरे फॉरेस्ट्री से जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं या जो भी रिसेंटली जो एग्जाम्स हुए हैं उसमें क्वेश्चंस आए हैं, उसको हम लोग इस पर डील करेंगे, ठीक है। अप्रॉक्स फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस में रखने की कोशिश करूंगी कि जल्दी जल्दी फिफ्टी क्वेश्चंस हो जाए हमारे, हंड्रेड क्वेश्चंस हो जाएंगे। हो सकता है उस हंड्रेड क्वेश्चन से ही ट्वेंटी क्वेश्चंस आ जाए, तो आपके लिए तो बहुत अच्छा हो जाएगा वो, ठीक है। तो ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस को मैं सिलेक्ट करके आपको कल या परसों में आपको इसका वीडियो मिल जाएगा, ओके। पढ़ते रहिए, बहुत अच्छे से पढ़ना है हमको, ओके then, thank you.